Hello students, let's do stanza 5 poem roadside stand. कहते हैं आप देखिए यहाँ पर, it is in the news that all these pitiful kin are to be bought out and mercifully gathered in to live in villages next to the theatre and stores where they won't have to think for themselves any more. कहता है कि ऐसा न्यूज़ में आया है कि जितने भी पिटीफुल किन है, किन होता है रिलेटिव्स, पिटीफुल होता है दयनीय, दया से भरे हुए। कहता है कि वो जो रोड के साइड में जो स्टैंड लगा करके बैठे वो जो गरीब लोग हैं जिनके पास थोड़ी बहुत ज़मीनें हैं, उनकी ज़मीनों को खरीदने की बात करते हैं, ठीक है। और मर्सीफुली गैदर्ड इन, मर्सीफुली क्या है कि उनके ऊपर दया दिखा करके, टू लिव इन विलेज, वो जो गाँव के अंदर रहते हैं उन्हें कहाँ बसा दिया जाता है, next to the theatre and the store, theatre और स्टोर के पास। कहते हैं जहाँ पर उन्हें अपने बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ज़मीनें उनकी खरीद ली जाती है, उनको एक लालच दिया जाता है, हमें लगता है कि वो मर्सीफुल है, लेकिन वो मर्सीफुल नहीं है, वो अपने ही बेनिफिट के लिए होता है कि उन्हें जो है अच्छे अच्छे सपने दिखाए जाते हैं कि थिएटर्स के पास, स्टोर्स के पास, सिटी के नियर जो है उनको बसा दिया जाएगा, जहाँ पर उन्हें ज़्यादा काम करने की नीड नहीं होगी और इतना ज़्यादा पेन लेने की नीड नहीं होगी, ठीक है। These are the question students. Let's do stanza 6. कहते हैं while greedy good doers, good doers हमें लगता है कि वो गुड डूअर्स है, अच्छा करने वाले हैं, लेकिन वो ग्रीडी होते हैं, वो अपने बेनिफिट की बात करते हैं। Beneficent beasts of prey swarm on they over their lives enforcing benefits that are calculated to soothe them out of their wits. कहता है कि जो ये ग्रीडी गुड डूअर्स होते हैं, जो अपना बेनिफिट के लिए वो उनके आसपास मंडराते रहेंगे जब तक उनको पूरी तरह से कन्विंस नहीं कर लेते हैं और उनकी ज़मीनों को सेल करने के लिए उनको लुभावने लालच दे करके उनके आसपास क्या करते हैं, मंडराते रहते हैं। And by teaching them how to sleep they sleep all day. आने वाले वो जो उनको सुख देने की बात करते हैं कि आपको वहाँ जाने के बाद आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी, वो प्रॉब्लम नहीं होती, ये जो लालच दिया जाता है, कहते हैं इसी लाइन में इसको शो किया गया, and by teaching them how to sleep, और उन्हें ये सिखा करके कैसे सोया जाता है, सोया सोने का मतलब है यहाँ पर कि कैसे आराम की जिंदगी स्पेंड की जाती है। They sleep all the day, ठीक है, वो खुद सोते हैं पूरा का पूरा दिन। कहने का मतलब कि एक झूठा लालच उन लोगों को, उन गरीबों को उनकी ज़मीन लेने के लिए दे करके कि कैसे एक आराम की ज़िंदगी आप स्पेंड करोगे वहाँ जाने के बाद, यहाँ से जाने के बाद, एक सिटी के पास जाने के पास, बसने के बाद या सिटी में रहने के बाद, वो खुद आराम की लाइफ जो है स्पेंड करते हैं, वो उन्हें सिर्फ झूठा आश्वासन देते हैं। Destroy their sleeping at night the ancient way, कहते हैं वही पुराने तरीके से, जैसे ये, ये पुराने टाइम से चलते हैं, एंशिएंट वे से चलती आ रही है कि जितने भी अमीर होते हैं वो हमेशा गरीबों को क्या करते हैं, शोषण करते हैं।
तो उनकी नींद हराम करके, उनकी नींद खत्म करके, जैसे ही ज़मीन उनकी परचेज कर ली जाती है, उसके बाद उनसे कोई मतलब नहीं रखा जाता, जो उनके साथ झूठे प्रोमिस किए जाते हैं, वो सारे झूठे होते हैं और उनका कोई बेनिफिट उन्हें नहीं मिलता है, ठीक है? तो बोला है कि destroy their sleeping at night the ancient way कि उनकी रातों की नींद भी हराम कर दी जाती है उसी पुराने तरीके से, ठीक है? And these are the questions Okay students, goodbye, take care. Do these questions in your notebook. You have to learn and write also.